हेलो गाइस तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि किस तरह से हमारा email ID है यानि कि Gmail account है वो Dixia application के साथ हम connect कर सकते हैं तो first of all हमें Dixia application open करनी है and main फाइदा क्या है कि कभी कबार ऐसा होगा कि हमारा SIM card है वो network problem में या फिर validity खतम होने के बाद हम कोई OTP receive नहीं कर पाएंगे तो सारी activity रुख जाएगी बट अगर हमारा Gmail account है वो Dixia application के साथ connect होगा तो OTP उस email ID पर भी send होगा जिसकी वज़े से हम फिर से login या फिर उस सारी जंजट से बच सकते हैं तो first of all हमें इस profile button पर click करना है profile button पर click करने के बाद यहाँ देखे तो add email address करकर एक tab है उस पर जाना है and हमें यहाँ हमारा email address type करना है email address type करने के बाद हमें submit button पर click कर देना है and यहाँ पर आ रहा है कि you will receive an email with the OTP for email address verification and अगर email ना आये तो हमें Gmail application open करके रखने है and जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले ही try किया था कि OTP successfully आ गया है now मैंने yes तो यह second बार भी email आ चुका है अगर हमारा sim card बंद होगा तो भी यह email के through हम इस दिक्सा application में login कर सकते हैं so मैंने देखा कि यह मेरा OTP है उसको मैंने copy कर लिया and then उस OTP को मैंने इस दिक्सा application में paste कर दिया फिर submit कर दिया जिससे यह email ID है वो दिक्सा application के साथ connect हो चुका है हम यहाँ पर देख सकते हैं and कभी कबार अगर sim हम sim के साथ कुछ problem होगा sim में तो इस email ID के through भी हम login कर सकते हैं जो कि beneficial है so email ID या फिर second mobile number जरूर हमें connect करना चाहिए इस दिक्सा application के साथ and all the best